राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव को लेकर के CBI ने Jharkhand High Court में दरख्वास्त डाली है। दरख्वास्त ये है कि CBI अभी नहीं चाहती कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जेल से बाहर निकले। CBI चाहती है कि राजद सुप्रीमो लालू यादव अधिक दिनों तक जेल काटें, कम सजा के कारण जल्दी जेल से बाहर ना आ जाएं। इस नज़रिए से CBI ने रांची हाईकोर्ट में दरख्वास्त डाली है। CBI का मानना है कि विशेष अदालत ने देवघर कोषागार से अवैध निकासी के मामले में लालू यादव को साढ़े तीन साल की सज़ा कम सुनाई है। वे अधिक सज़ा के हकदार हैं, इसलिए रांची हाईकोर्ट मामले की सुनवाई करे। CBI की याचिका गुरुवार को रांची हाईकोर्ट में दाखिल की गई है। लालू यादव अभी न्यायिक हिरासत में बीमार होने के कारण रांची के रिम्स अस्पताल में भर्ती हैं। जाहिर तौर पर CBI की नई ख्वाहिश लालू यादव की परेशानी को और बढ़ाएगी। रेलवे टेंडर घोटाला मामले में लालू यादव एंड फैमिली को अभी दिल्ली की अदालत का नया फेरा भी लगा है। रांची हाईकोर्ट में दाखिल याचिका में CBI ने कहा है कि विशेष अदालत ने चारा घोटाले के देवघर मामले में सजा सुनाते हुए आरोपियों के लिए अलग अलग अवधि की सजा सुनाई, जो कि गलत है। सबों के खिलाफ एक जैसा ही आरोप है और साक्ष्य भी, तो सजा बराबर होनी चाहिए थी। CBI की राय में सभी सात वर्षों की सजा के हकदार थे, जो कि संबंध अपराध की अधिकतम सजा है। पर विशेष अदालत ने लालू यादव की सजा सात साल के बजाय आधी साढ़े तीन साल कर दी। CBI ने रांची हाईकोर्ट में दाखिल याचिका में कहा है कि देवघर कोषागार से अवैध निकासी के मामले में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा को भी बरी कर दिए जाने का विशेष अदालत का फैसला भी ठीक नहीं था, इसलिए वह फैसले को हाईकोर्ट में चुनौती दे रही है। जान लें कि डॉक्टर जगन्नाथ मिश्रा अभी जमानत पर बाहर हैं। CBI ने जगन्नाथ मिश्रा के साथ ही पूर्व मंत्री विद्यासागर निषाद और ध्रुव भगत को भी बरी किए जाने के फैसले को भी चुनौती दी है। हाईकोर्ट CBI की याचिका पर जल्द सुनवाई करने का फैसला करेगी। CBI ने लालू यादव के साथ देवघर मामले में और कई सजा याफ्ता की सजा बढ़ाने की अपील की है। इसमें पूर्व सांसद आर के राणा के साथ बिहार सरकार के पूर्व आईएएस अधिकारियों में फूलचंद सिंह, महेश प्रसाद के साथ सुधीर भट्टाचार्य का नाम भी शामिल है। जाहिर है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव जो हैं वो चारा घोटाला मामले में सजा याफ्ता हैं। अब उनको लेकर के CBI ने उनकी सजा को और बढ़ाए जाने की मांग की है कोर्ट से। हम आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हमारे फेसबुक पेज को भी ज़रूर लाइक करें।